Hello students, welcome to TopPastJone. आज की इस वीडियो में देखेंगे certs and indices की tricks को. So students, अगर आप हमारे चनल पर new हूँ तो चैनल को subscribe जरूर कीजिए और वीडियो को पुरा end तक देखें ताकि आपका कोई भी concept मिसना हो. इसकी 4 types होती हैं. तो हम यहाँ पर 2 types को discuss करेंगे. 1st type की question है root 2 plus root 2 plus root 2 up to infinity. देखें यहाँ पर आपकी जो है यह numbers में plus का sign given है. तो इसकी यह trick है. सबसे पहले जो number आपको given है जैसे 2 given है. तो आप 2 की जो है यह factors बनाएंगे. इस तरह के factors आपको बनाने हैं जिसका difference 1 होगा. जैसे 2, 1 is a 2. तो आपने यहाँ पर लिखा 2 and 1. अब देखें जो यहाँ पर difference है इनका. यह difference जो है. यह 1 है इसका. तो आपने यहाँ लिखा. जो यह difference है. 1. और आपको यह धियान रखना है. जब आपका यहाँ पर plus given होगा. तो आपको यह करना है. प्लस में जो है. वो big number लिखना है. और अगर minus given होगा. तो आपको small number लिखना है. जैसे अब यहाँ पर plus given है. तो 2 और 1 में से जो big number है. आपका 2 है. तो यही answer होगा. इसी तरह एक question और देखेंगे. इसी type का. root 72 plus root 72 plus root 72 up to infinity. पहले आप इसके factors बनाएंगे. इस तरह के factors आपको बनाने है. जिनका difference 1 आए. जैसे देखें. 9, 8, 72. अब देखें. यहाँ पर जो इनका difference है. यह 1 ही है. 9 और 8 का difference जो होता है. यह 1 होता है. ठीके. तो अब इसका जो answer आएगा. इन दोनों में से आप number देखेंगे. प्लस का sign गिवन है. तो big number देखेंगे. 9 और 8 में से जो big number है. वो है 9. तो इसका answer आएगा 9. अब देखेंगे. अब हम इसकी second type को discuss करेंगे. जहाँ पर आपको minus के sign गिवन है. तो देखेंगे. पहले यहाँ पर factors बनाएंगे. 12 के factors लेंगे. इस तरह है कि जिनका difference 1 आए. जिससे 4, 3, 12. तो देखेंगे इसका जो difference है यहाँ पर. वो 1 है. अब आपको यह ध्यान देना है. कि यह जो number है. यहाँ पर minus का sign गिवन है. और जब आपको minus का sign गिवन होगा. तो small number लेंगे. आप देखेंगे 4 और 3 में से जो number small है. वो answer आएगा आपका. Next है. root 110. minus root 110. minus root 110. up to infinity. तो देखेंगे इसके भी factors बनाएंगे. 11 10 सा. 110. अब इनका difference जो है. यह भी 1 ही आ रहा है. तो इसका answer जो होगा. 11 और 10 में से जो छोटा number होगा. small number होगा. वो 10 होगा. तो minus में आपको small number लेना है. और जो plus है. plus में आपको big number लेना है. So students, आज की इस video में certs and indices की trick को हमने discuss किया. So thank you for watching this video. अगर आपको video अच्छी लगी तो please like, share and comment.